हेलो एवरीवन, आज हम बनाने जा रहे हैं Italian hot chocolate जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और बच्चों और बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है और सर्दियों में इसे पीने का मज़ा ही कुछ और है। तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं। इसे बनाने के लिए हमने एक पैन लिया है, इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच Cocoa powder, एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लावर, 25 ग्राम डार्क कंपाउंड chocolate डालेंगे और 25 ग्राम ही हम इसमें Milk कंपाउंड chocolate डालेंगे। अगर आप इसे चम्मच से नापें तो ये तकरीबन तीन तीन चम्मच है। आप चाहें तो अपनी पसंद से इसे ज़्यादा भी डाल सकते हैं chocolate, या फिर कम भी डाल सकते हैं, या फिर एक chocolate ही डाल सकते हैं, यानी डार्क कंपाउंड या Milk कंपाउंड कोई एक chocolate भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें एक बड़ा चम्मच चीनी डालेंगे। चीनी भी आप अपनी पसंद से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इसमें दूध डालेंगे। दूध हमने यहाँ पर एक कप लिया है और इसे थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। आप ध्यान रखें कि इसमें गर्म दूध नहीं डालना है हमें अभी, ताज़ा हो या फिर ठंडा हो, क्योंकि हमने इसमें कॉर्नफ्लावर डाला है। अगर आप इसमें गर्म दूध डालेंगे तो उसमें लम्स पड़ जाएंगे या फिर गुठलियाँ बन जाएंगी। पहले हम इसमें ठंडा दूध डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम इसे गैस पर रखेंगे। ये हमने इसमें सारा दूध डालकर सब कुछ अच्छे से मिक्स कर लिया है। एक कप हमने इसमें टोटल दूध डाला है। अब हम इसे गैस पर रख देंगे और इसे मीडियम फ्लेम पर उबाला आने देंगे। साथ-साथ हम इसे मिक्स करते जाएंगे ताकि जो कॉर्नफ्लावर है वो नीचे बेस में जाकर ना बैठ जाए। और जैसे जैसे ये गर्म होता जाएगा ये थोड़ा सा थिक होगा, क्योंकि chocolate भी मेल्ट होगी और कॉर्नफ्लावर की वजह से भी ये थोड़ा सा थिक हो जाएगा या गाढ़ा हो जाएगा। और आप देख सकते हैं थोड़ा सा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें बस एक उबाला आने देंगे। Italian hot chocolate बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे घर की पार्टीज़ में या बच्चों की बर्थडे पार्टीज़ में बना सकते हैं और आप इसे एडवांस में भी बना के रख सकते हैं। और अगर ये थोड़ा सा गाढ़ा लगे बाद में तो आप इसमें थोड़ा सा दूध डाल के दोबारा इसे गर्म कर सकते हैं और फिर Whipped cream से इसे गार्निश कर सकते हैं। जितना ये देखने में खूबसूरत लगता है, खाने में और या पीने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी भी है और इसे बनाना तो उतना ही आसान है। और ये देखिए ये अच्छे से इसमें उबाला आ चुका है। अब हम यहाँ पर गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे हम ग्लास में या फिर कप में। और बच्चे जो आसानी से गर्म दूध बिल्कुल नहीं पीते हैं वो तो इसे मिनटों में चट कर जाएंगे। तो अब आपको बच्चों को दूध देने के लिए बिल्कुल टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे Italian hot chocolate बनाएं और बस सबको बहुत पसंद आएगा। और अब हम इसे गार्निश कर देंगे Whipped cream से और साथ ही थोड़ा सा ऊपर ग्रेटेड chocolate डाल देंगे। और लीजिए हमारी Italian hot chocolate बनकर के तैयार है। तो आप भी इस रेसिपी को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए और पास ही लगे बेल आइकन पर ज़रूर प्रेस कर दें ताकि आपको नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और साथ ही आप हमें फेसबुक और INSTAGRAM पर भी ज्वाइन कर सकते हैं और नई-नई रेसिपीज़ के लिए।